लोकसभाचुनाओं का जो समर है वो तेज होता जा रहा है। कॉंग्रेस अपनी रणीती मजबूत कर रही है, मुद्दे तै होते जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ कॉंग्रेस प्रबक्ता आलोग शर्मा जी हैं। आज जिस तरह से पूरे देश को बेरुजगार कर दिया है, जिस तरह से हर तीसरा व्यक्ति आज बेरुजगार नज़र आ रहा है 40-45 साल की जो हाइस बेरुजगारी दर है, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए यूँकि युवा जो है वो इस देश की ताकत है, जरूर हमारे सीनियर लीडर्स बेरुजगारी को महत्वपून स्थान देंगे उत्तरप्रदेश पे पेपर लीग का बड़ा मुद्दा बना, हजारों लाखों युवा हैं जो इससे परेशान है, इनकी लिए क्या समाधान कॉंग्रिस पार्टी सोच सकती है देखे पेपर लीग का एक मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है, जब से मोधी जी की सरकार आई है, ये गुजरात में पेपर लीग होते थे अब हर जगे हो रहे हैं केंदर सरकार को भी इस दिशा में आईटी सेल जो उनका है, जो मिनिस्ट्री ओफ इनफॉर्मिशन टेक्नलॉजी है, उसको काम करना चाहिए, कहां से लीग हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं, कहीं आउनलाइन तो नहीं हो रहे हैं, लेकिन इनकी कहीं पर कोई नियत साफ नहीं ह रोजगार देना ही नहीं चाहते हैं, इनके तमाम लोग पेपर लीक में शामिल पाए जाते हैं, कोई सक्त कानून नहीं लेकर आते हैं, राजिस्तान में इस तरह की घटनाएं हुई, राजिस्तान में सक्त से सक्त कानून आया और उसके बाद पेपर लीक रुक गया, केंद हागे पूर्ण है कि डबल इंजिन की सरकार पेपर लीग को नहीं रोक पा रही है फेल है शुक्रे सर एंडी टीवी से बात करने हैं